Hey everyone, welcome back to my channel तो इस वीडियो में बात करेंगे मेरे sketching tools के बारे में जो कि मैं आजकल use कर रहा हूँ अपने drawings में, realistic drawings में या फिर commission drawings में जो कि आपने देखा था काफे लोग बोले हैं आजकल कौन से tools use कर रहा हूँ तो मैंने कुछ tools upgrade किया है, मेरे drawing भी काफी upgrade हुई है तो इस वीडियो में दिखा हूँगा कौन-कौन से tools में आजकल use कर रहा हूँ ज्यादा से यादा कुछ इतने tools हैं जो कि मैं daily use करता हूँ अगर मुझे कोई realistic drawings बनानी है तो let's see सबसे बहले बात करते हैं graphite pencils के बारे में तो graphite pencils जो मैं use कर रहा हूँ आजकल वो है Mono 100 की 2H, 3H, 4H, F और 6B तो यह कुछ grades हैं जो कि मैं आजकल use कर रहा हूँ जो 2H, 3H, 4H, F है यह मैं light layering के लिए use कर रहा हूँ Artline 10B graphite pencil जो कि मुझे इस से विए dark लगती है तो मैं तो starting से यह use कर रहा हूँ तो मुझे काफी अच्छे लगती है अगर extremely dark areas करने हो तो काफी cheap pencil है और काफी dark है बट इसकी build quality इसने अच्छे नहीं है तूट जाती है ज़्यादा बट डार्कनेस मझे काफी अच्छे लगती है इसकी इसलिए मैं डार्क रियाज में इसी का यूज़ करता हूँ Light grade के लिए मैं Mono 100 की 2H, 3H, 4H और F pencil यूज़ करता हूँ च्योंकि अगर मुझे face पे लिए light layering करने है starting से तो मैं इनी pencils का यूज़ करता हूँ SucuraPancil है So यह ती στα P WILC mata को सबसे ज्यादा यूज़ करता हूँ इसकी grades आयता हूँ आपको तो यह है तो यह है 4B 65 0.55 वह फो भी помогि चुकि में सबसे ज्यादा यूज़ करता हूँ 0.3 में वह वह भी तो यह 3 कीज़ इन है जो कि मैं सबसे यादा यूज करता हूं में तो बी और फूर बी कि ग्रेड के लिए में में जिल्क पैंसिल का यूज करता हूं क्योंकि एग तो शार्प निकरना वड़ता बिल्कुल भी अगर आपको एक लिया में बिल्कुल अच्छ से उनिफोर्मोशन में छेडिंग करनी है त तो इसलिए मैं सबसे जादा यूज इसी करता हूं starting से तो यह तीन लीट हैं जो कि मैं सबसे जादा यूज करता हूं अपने टोइक से वैसे में पास और भी है H,B,H but मैं उनका जादा यूज नहीं करता हूं सबसे जादा यूज यही होती है 4B और 2B तो 0.3 की 2B है यह यलो वाली यह यलो कलर में आती है सकूरा की और यह है 4B की और यह है 2B की तो यही mechanical pencils मैं यूज करता हूं अगर मुझे 2B और 4B की grade की pencil को यूज करनी हो तो और dark areas के लिए और hair के लिए मैं यूज करता हूं Camlin की soft और normal charcoal pencil soft सबसे जादा यूज होती है और erasers की बात कुरता हूं मैं दो ही erasers का सबसे जादा यूज करता हूं एक है tomo mono zero और एक है needed erasers में mono zero ही सबसे जादा यूज होता है hair में और पिर कहीं भी आपको चोड़ोटे areas को areas करना हो इस बड़े areas में भी आप इसको यूज कर सकते हैं तो mono zero में सबसे जादा यूज करता हूं और हलका सा कर मुझे face पे highlights वगरा करने है तो मैं needed laser का भी यूज कर लेता हूं और अगर मैं बात करूं blenders की तो मैं तीन blenders सबसे main यूज करता हूं सबसे पहले नमबर पे तो brush है जो कि सबसे ज्यादा यूज होता है second number पे है tissue paper जो कि अगर face पे बिल्कुछ smooth texture बनाना होता हो और third number पे है ये जो कि मैं कभी-कभी ही use करता हूं सबसे जादा यूज होता है brush यही तीन blender से जिनकी मुझे जरूरत पढ़ती है blend करने के लिए इस से आदा कोई में जादा यूज करता हूं और कहीं कहीं पर dot dot अग तो इस पे 2 side है rough भी है smooth भी है तो मैं smooth side ही use करता हूं जो कि medium surface काफ यह चेचिस में smooth shading हो पाती है portraits के लिए तो यह हैं सभी इनका screenshot ले ले लेना अगर आपको buy करने है तो और link description में देदू अगर आप check करना चाहें तो यही है सभी sketching tools जो कि मैं आजकल अपनी sketching में यूज कर रहा हूं realistic drawings में या फिर commission works में इतने ही है ऐसे तो मेरे पास और भी बहुत सारे पड़ें different kind के जो कि आपको वीडियो में दिखाता रहता हूं review करके but mainly जो daily use होते है commission work में या फिर कोई भी realistic मुझे वीडियो बनानी हो तो यही है इस वीडियो में इतना है I hope इस वीडियो से को काफी यदा help में लिए होगी help में लिए दो वीडियो को like जरू कर देना और चैनल को subscribe कर ले तो मिलते हैं जल्दी ही next video में तब तक के लिए do practice do improve take care and thank you so much for watching